Guys welcome to the channel. So आज के इस वीडियो में बात करेंगे related to JK police sub inspector exam form filling. आप लोग जानते हो फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो चुकी है, 10 तारीख से फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हुई थी एंड आज 22 तारीख है। स्टूडेंट्स के काफ़ी एक क्वेश्चंस थे कि सर देखो आप लोग जानते हो वैकेंसीज को भी बढ़ा दिया गया है एंड एज रिलैक्सेशन भी दे दिया गया 2 साल का। अब क्वेरी ये थी कि देखो आप 28 साल से अबोव हैं तो अभी भी आप फॉर्म फिल नहीं कर सकते एंड फॉर्म फिलिंग की लास्ट डेट है 10 दिसंबर। तो स्टूडेंट्स कंटिन्यूसली मुझे हम मैसेज एंड कमेंट्स में रीड कर रहे थे कि सर अपडेट कब होगा, जेकेएसएसबी साइट कब अपडेट करेगी एंड हम कब अप्लाई कर पाएंगे। अगर अभी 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 अगर आप अप्लाई करने जाएंगे, अगर आपका 28 साल से अबो है एज, जो भी कट ऑफ डेट है जो कि 1 जनवरी 1993 से पहले आपका जन्म हुआ है, तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। वहां आपको मैसेज आएगा, error message, that is you are ineligible for this post. अब स्टूडेंट्स कहते हैं कि सर कब तक ये अपडेट होगा। देखो एक्चुअली है क्या कि ये अपडेट हमारे मनोज सिन्हा जी के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से अपडेट किया गया था कि वैकेंसीज को भी लाइक 800 वैकेंसीज थी उससे बढ़ा के 1200 कर दिया गया। एंड इससे पहले वन बाई सिक्स रेशो का जो था, लाइक ये मेरा मुझे जहाँ तक लगता है वही पैटर्न फॉलो होगा। वन बाई सिक्स रेशो के अकॉर्डिंग जो रिटर्न है आपका एग्जाम होना था उसमें 4800 स्टूडेंट्स का सिलेक्शन होना था, फिर उनका फिजिकल होना था। नाउ अगर इसी पैटर्न को फॉलो करता है तो फिर आपका 1200 वैकेंसीज होंगी, तो वन बाई सिक्स रेशो के अकॉर्डिंग 7200 स्टूडेंट्स का इसमें होगा सिलेक्शन, यानी कि आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, फिर आपका उसके बाद फिजिकल होगा फॉर 1200 वैकेंसीज। नाउ बात यह है कि कब तक ये अपडेट करेगा, यानी कि एज रिलैक्सेशन तो हो चुका है, लेकिन जेकेएसएसबी अपनी नींद से कब उठेगा एंड कब तक बच्चों को ऑप्शन इस मतलब अवेल करवाएगा कि आप फॉर्म फिल कर पाएँ। तो अभी ये आपको वेट करना पड़ेगा जब तक जेकेएसएसबी इसमें एक्शन लेता कोई एंड अपडेट करता। देखो अब इससे होगा क्या, इससे दो चीज़ें इम्पैक्ट बढ़ती हैं। अगर आप देखेंगे तो आज 22 तारीख है एंड जब भी अब ये जेकेएसएसबी अपडेट करता है फिर एट the and सभी स्टूडेंट अप्लाई करेंगे जो भी इससे अबो एज के हैं एंड सर्वर डाउन होगा, साइट क्रैश होगी। फिर जेकेएसएसबी क्या करेगा, जेकेएसएसबी फॉर्म फिलिंग की डेट को एक्सटेंड करेगा लगभग 20 से 25 दिन। फिर उससे क्या होगा, फिर आगे डेट एक्सटेंड होगी, उसके बाद एग्जाम लेट होगा एंड इसी तरीके से हमारे रिक्रूटमेंट प्रोसेस डिले होते जाएंगे। कहने का मतलब ये है कि JKSSB must be concern about this matter की हाँ भाई साहब अगर आपको अपडेट आ चुकी है from the official account of Manoj Sinha ji, आपको इसमें एक्शन लेना चाहिए एंड स्टूडेंट्स को ऑप्शन एडिट प्रोवाइड करो कि हाँ भाई अप्लाई करो सो that कि फॉर्म फिलिंग टाइमली हो and exam process and recruitment process timely conduct किया जा सके।
सो आई होप आपको आपके आंसर मिल गए कि अभी क्या करना आपको आपको वेट ही करना है, इससे ज़्यादा आप कुछ नहीं कर सकते। बाकी कुछ क्वेश्चन स्टूडेंट्स कहते हैं कि सर हम, हमारा रिजल्ट आउट हो चुका है एंड हमारी मार्क लिस्ट नहीं आई है तो क्या हम अपडेट कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं? देखो फॉर श्योर आप अप्लाई कर सकते हो। This are the common thing you must be aware about this, क्योंकि आपको जब आप अगर इस फॉर्म के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। जो भी सीरियस स्टूडेंट है उसको ए से जेड तक पता रहना चाहिए। अगर आप फॉर्म फिल करेंगे तो आपको वहाँ मार्क लिस्ट अपडेट नहीं करनी, आपको just you have to mention your examination marks final year के, टेंथ के, ट्वेल्थ के and date of result, that's all, nothing, you don't have to upload anything. आपको कुछ भी अपडेट नहीं करना, आपको सारे डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस करने at the time of document verification, तब तक को आपका मार्क लिस्ट आ जाएगा। सो ये कॉमन सी चीज़ें आपको पता रहनी चाहिए, अवेयर होना चाहिए आपकी इन चीज़ों से। बाकी थोड़ा वेट करो एंड एट एट रिलैक्सेशन का भी स्टिल स्टूडेंट्स डिमांड करें कि इसे फर्दर एक्सटेंड किया जाए। सो लेट्स होप कि जो भी होता है जस्टिस हो एंड जो भी हो इस तरीके से हो कि किसी के साथ अनजस्टिस ना हो। ओके, जो भी डिजर्विंग है, अगर दो साल का रिलैक्सेशन देना है, इससे बढ़ाना है या नहीं, सरकार इससे ज़्यादा बेटर कर सकती है डिसाइड। बट फिलहाल मुझे जहाँ तक लगता है दो साल का दिया गया है एंड इससे ज़्यादा मुझे नहीं लगता मिलेगा। एंड देखते हैं फिर, लेट्स सी कि क्या होता है। बाकी thank you and I hope सारे आंसर्स आपको मिल सकें। थोड़ा सा वेट करो, जेकेएसएसबी कब तक अपडेट करता है, फिर उसके बाद आपको आप फॉर्म फिल कर पाएंगे। So guys thank you and take care.